कहानी की स्टार्टिंग में सोते हुए जिन को दिखाया जाता है, जिसके पास कॉल आती है और उसे पता चलता है कि सू प्रेग्नेंट है और वो भाग रही है। यहाँ पे वो अपने गार्ड्स को पकड़ने के लिए कहता है सू को। ये सब कुछ बाहर खड़े होकर ये सुन लेती है और कहती है कि मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। आगे हम देखते हैं कि जिन के गार्ड भाग रहे होते हैं सू के पीछे। सू उन गार्ड से बचने के लिए एक जगह पे छिप जाती है। वहाँ पे ये आ जाती है और वो उसे अपने साथ लेके जाती है। कहती है कि कितने दिन बाद हम मिल रहे हैं। वो यहाँ पे उसे बुरी तरीके से ट्रीट करने लगती है। सू उससे कहती है कि तुम ऐसा मत करो, जिनको पता चलेगा तो वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा। यहाँ पे उससे कहती है सू, तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे बारे में किसने बताया होगा मुझे? वो यहाँ पे उसे मारती है और कहती है, जिन ना तो तुम्हें चाहता है और ना ही तुम्हारे बेबी को। वो यहाँ पे बुरी तरीके से उसे ट्रीट करने लगती है। यहाँ पे उससे रिक्वेस्ट कर रही होती है सू कि मुझे हॉस्पिटल लेके जाओ क्योंकि मेरा बेबी होने वाला है। यहाँ पे ये उसे हॉस्पिटल लेके नहीं जाती बल्कि उसके बेबी को ही वहाँ से लेके चली जाती है। सू बेहोश होती है तभी उसका फ्रेंड उसके पास आता है और उसे हॉस्पिटल लेके जाता है। हॉस्पिटल में देखते हैं कि सू ने एक और बेबी को जन्म दिया होता है। तभी सू न्यूज़ में देखती है कि ये उसके हस्बैंड से शादी करने वाली है और उसने न्यूज़ में बता दिया है सबको कि मेरी सिस्टर मर चुकी है। यहाँ पे ये देख के बहुत सैड फील करती है सू। उसका फ्रेंड उसके पास आता है और कहता है सॉरी, मैं तुम्हारे दूसरे बेबी को तुम्हारे पास नहीं ला सकता क्योंकि उसे जिन को दे दिया गया है। यहाँ पे सू कहती है कोई बात नहीं, अब मुझे यहाँ पे नहीं रहना है, तुम मुझे अपने साथ ले जाओ। इसके बाद हमें पाँच साल बाद का मोमेंट दिखाया जाता है जहाँ पर हम एयरपोर्ट पे देखते हैं सू को एक बेबी के साथ। सू उससे कहती है कि बेबी, किसी को भी हमारी आइडेंटिटी के बारे में पता नहीं चलना चाहिए। बेबी कहता है ओके मॉम। वो वॉशरूम के लिए चला जाता है। तभी यहाँ पे सू टकरा जाती है जिन से। जिन उसे कहता है कि तुम कोई जानी पहचानी लग रही हो। जिन यहाँ पे उसे कहता है क्या मैं तुमसे पहले मिल चुका हूँ? सू कहती है नहीं, और वो वहाँ से चली जाती है। सू अपने बेबी को कार में बिठा रही होती है। बेबी ने भी वो सब कुछ देखा होता है तो वो कहता है क्या वो अंकल मेरे डैड थे, क्योंकि वो बिल्कुल मेरे जैसे दिख रहे थे। सू कहती है कि वो पर्सन तुम्हारा डैड नहीं हो सकता। तभी वहाँ पे आ जाता है जिन और कहता है क्या बोल रही हो तुम मेरे बारे में। वहाँ पे उसके साथ ये भी आ जाती है जो यहाँ पे इंसल्ट करने लगती है सू की। सू उससे कहती है ओ तुम तो वही लड़की हो ना जिसे मैंने न्यूज़ में देखा था पाँच साल पहले, जो कह रही थी कि उसकी सिस्टर मर चुकी है और वो उसी के हस्बैंड से शादी करने वाली है। तुम जैसी लड़की तो कुछ बोलो ही ना तो ही अच्छा है। जिनके पास किसी का कॉल आता है तो सू वहाँ से अपने बेबी को लेके चली जाती है। हम देखते हैं जिन जब वो पहुँचता है हॉस्पिटल में, उसे वहाँ पे पता चलता है कि उसकी वाइफ की तो डेथ हुई ही नहीं थी। वो ये जान के एकदम से गुस्से में आ जाता है और कहता है सू तुमने मुझसे झूठ बोला था और तुम इतने सालों से गायब थी। यहाँ पे वो अपने गार्ड से कहता है उसके बारे में पता लगाने के लिए। वो ऑफिस में रहता है, वहाँ पे ये आती है तो उससे कहने लगता है जिन कि तुमने ही मुझे ये न्यूज़ दी थी कि तुम्हारी सिस्टर मर चुकी है लेकिन वो जिंदा है, तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला था? ये कहती है कि मुझे नहीं पता था कि वो वापस आ जाएंगी, वो किसी और से प्यार करती थी और भाग गई। अगर मुझे पहले पता होता कि वो प्रेग्नेंट थी तो मैं उन्हें रोक लेती, लेकिन उस पर गुस्सा करता है जिन। तभी उसके पास कॉल आता है। होटल में देखते हैं जिनके गार्ड सू को पकड़ लेते हैं। उसके बाद वॉशरूम में दिखाया जाता है सू को, जिन उसके हाथों को बांध देता है और उस पर पानी डाल रहा होता है। यहाँ पे वो उससे कहता है कि तुम इतने सालों से गायब थी और तुमने मुझसे झूठ कहा कि तुम मर चुकी हो।
क्या करना चाहती थी तुम? यहाँ पे सू से कहती है, क्या तुम पागल हो गए हो? मैं तुम्हारी लाइफ से जा चुकी हूँ, अब तुम मुझे माफ़ करो। यहाँ पे उसे कहने लगता है जिन कि तुम्हारी वजह से हमारा बेबी भी कितना डिस्टर्ब रहता है, तुम्हें पता भी नहीं है, वो बोलता भी नहीं है। यहाँ पे ये सुन के बुरा लगता है सू को। सू कहती है, कहाँ पर है बेबी, मैं उससे मिलना चाहती हूँ। लेकिन जिन गुस्से में होता है और कहता है, पहले मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा। वो उसे बेड पे ले जाता है और उसके साथ बदतमीजी करने लगता है। उसे रोक रही होती है सू, लेकिन वो नहीं रुकता। तभी उसके पास आता है उसका गार्ड और उससे कहता है कि मास्टर बेबी गायब हो गया है। ये जाने के बाद यहाँ पे जिन कहता है सू से कि यहीं पे रहना, कहीं जाने की कोशिश मत करना। अब वो वहाँ से चला जाता है बेबी को ढूंढने के लिए। दिखाया जाता है कि ये के कहने पे एक पर्सन उसके बेबी को किडनैप कर लेता है और उसे मारने वाला होता है। तभी वहाँ पे पहुँच जाता है सू का बेबी और उस बेबी को बचा लेता है। सू का बेबी समझ जाता है कि हम दोनों भाई हैं। वो कहता है कि मॉम डैड के बीच में कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है, हमें उसे क्लियर करना होगा, लेकिन तब तक तुम डैड को मेरे बारे में मत बताना। आगे हम देखते हैं कि पुलिस स्टेशन में पहुंच जाता है जिन, जहाँ पे उसे अपना बेबी मिल जाता है। जिन उसे पूछता है, क्या तुम्हें पता है कि तुम्हें किसने बचाया था? लेकिन यहाँ पे उसका बेबी उससे मना कर देता है। सू को भी उस बेबी की चिंता होती है तो इसलिए वो होटल रूम से भाग जाती है, लेकिन वो देखती है कि जिन को बेबी मिल गया है। जिन अपनी बेबी के साथ रूम में होता है। यहाँ पे वो एक ड्राइंग देखता है जिसमें उसके बेटे ने मदर का फ़ोटो बनाया होता है। वो समझ जाता है कि उसका बेटा अपनी मदर को मिस करता है, इसलिए वो जाता है होटल रूम में मिलने के लिए सू से। लेकिन वो देखता है कि वो वहाँ से भाग गई है तो उसे बहुत गुस्सा आता है। वो अपने गार्ड से कहता है फिर से उसे ढूंढने के लिए। तभी उसके ऑफिस में उसकी सेक्रेटरी आती है और उसे फ़ाइल देकर कहती है, कुछ लोगों ने जॉब के लिए अप्लाई किया है। जैसे ही उस फाइल को देखता है जिन, तो उसमें एक रिज्यूम होता है सू का भी। वो कहता है कि इस लड़की को आज के आज ही बुला लो इंटरव्यू के लिए और कहता है, सू अब मैं तुम्हें भागने नहीं दूंगा। सू के पास कॉल जाता है कि आप जॉब के लिए इंटरव्यू देने आज आ जाइए। सू कहती है कि मैंने तो इस कंपनी में अप्लाई ही नहीं किया है, क्योंकि उसके बेटे ने अप्लाई कर दिया होता है उस कंपनी में ताकि वो अपने मॉम डैड को एक दूसरे से मिला सके। सू पहुंच जाती है इंटरव्यू देने के लिए। यहाँ पे दूसरे रूम से बैठ के ये सब कुछ देख रहा होता है जिन। इंटरव्यू में वो लोग उसे पास कर रहे होते हैं, लेकिन तभी ये आके वहाँ पे ड्रामा करती है और कहती है सू से कि तुम यहाँ से चली जाओ। वहाँ पे आ जाता है जिन और कहता है कि नहीं, ये यहाँ पे जॉब कर सकती है क्योंकि इसके डिज़ाइन काफ़ी अच्छे हैं। पर यहाँ पे सू कहने लगती है, आई थिंक आपकी गर्लफ्रेंड को ये पसंद नहीं आएगा तो मुझे यहाँ से जाना चाहिए। वो जाने लगती है, उसके पीछे आ जाता है जिन और उसे रोकता है, कहता है अच्छा होगा कि तुम यहीं पे काम करो वरना मैं तुम्हें फिर से रूम में लॉक कर दूंगा। तो मजबूरी में सू उसकी कंपनी में काम करने लगती है। जिन का बेबी बीमार होता है वो उसे हॉस्पिटल लेके जाता है। डॉक्टर उससे कहते हैं कि अच्छा होगा कि तुम अपने बेबी के लिए उसकी मदर को उसके पास लाओ क्योंकि उसकी हेल्थ बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। तो यहाँ पे सोचने लगता है जिन सू के बारे में। हम देखते हैं ऑफिस में लेट नाइट तक वर्क करती है सू।
वो अपने बेबी से फ़ोन करके कह देती है कि मुझे घर आने में देर होगी। जब वो वॉशरूम में जाती है तो वहाँ पे एक लेडी उसे लॉक कर देती है। यहाँ पे ये देख के सू को याद आता है कि बचपन में उसकी सिस्टर ये भी उसे ऐसे ही लॉक करती थी और उसे अंधेरे से बहुत डर लगता है। यहाँ पे पता चलता है इस बारे में जिन को, जिन आके उसे बचा लेता है और अपने साथ लेके चला जाता है घर पे। जब मॉर्निंग में आंखें खुलती है सू की तो वो देखती है अपने कपड़ों को और सामने खड़ा रहता है जिन। वो उससे कहती है कि मेरे कपड़े किसने चेंज किए हैं और मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ। उसके क्लोज आके उससे कहता है जिन, क्या तुम्हें कल रात के बारे में कुछ याद नहीं है? जिन यहाँ पे कहता है ये सब कुछ छोड़ो, मैं आज से तुम्हें एक और जॉब के लिए हायर कर रहा हूँ, तुम्हें मेरे बेबी की नैनी बनना होगा, पर तुम उसे ये नहीं बताओगे कि तुम ही उसकी रियल मॉम हो। यहाँ पे इस चीज़ के लिए मान जाती है सू भी। आगे हम देखते हैं कि वो उस बेबी के लिए ब्रेकफास्ट रेडी करती है और उसे प्यार से ब्रेकफास्ट खिलाती भी है, तो ये देख के जिनको थोड़ा अच्छा लगता है। उसके बाद वो किचन में क्लीनिंग कर रही होती है तो जिन आके उससे कहता है कि नीचे जो बाउल रखा है उसे भी क्लीन कर दो। यहाँ पे सू उस बाउल को क्लीन कर रही होती है लेकिन वो गिर के टूट जाता है। वहाँ पे जिन का बेबी आ जाता है और ये देखते ही सू को धक्का देता है और उस बाउल के टूटे हुए टुकड़ों को अपने साथ ले जाता है। कुछ समय बाद देखते हैं कि जिन बताता है सू को कि वो बाउल उसे बहुत पसंद है क्योंकि वो उसे अपनी मॉम की आखिरी निशानी मानता है और तुमने उसे तोड़ दिया। यहाँ पे उस पर गुस्सा करती है सू कि तुम जानबूझ के ये सब कुछ कर रहे हो ना, तुम उस बेबी के बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहे हो, तुम तो सिर्फ मुझसे बदला लेना चाहते हो और कुछ नहीं। जिन उसे कहता है कि कैसी माँ हो तुम, उसे छोड़ के चली गई थी, अब मुझे लेक्चर मत दो। सू जब अपने घर पहुंचती है तो वो बहुत सैड होती है। उसका बेबी कहता है आप परेशान क्यों हैं? उसकी मॉम कहती है एक प्रॉब्लम है बट मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। तो यहाँ पे उसका बेबी कहता है आप फाइट कीजिए। यहाँ पे सू कुछ सोचती है और खुश हो जाती है। आगे हम देखते हैं कि सू जाती है फिर से जिन के घर और उससे कहती है कि मैं इस बेबी का ध्यान रखना चाहती हूँ और मैं उसे कभी नहीं बताऊँगी कि मैं उसकी मदर हूँ। यहाँ पे उससे कहता है जिन, ठीक है, पर अगर बेबी हाँ बोलेगा तभी तुम उसके पास रह सकती हो। हम देखते हैं कि सू का बेबी भी उसके पीछे पीछे यहाँ तक आ जाता है और वो जाके मिल लेता है अपने ही ब्रदर से। वो दोनों यहाँ पे कपड़े भी चेंज कर लेते हैं। तभी जिन जाके अपने बेबी का डोर ओपन करता है तो वहाँ पे जो बेबी आता है बाहर निकल के वो सू का बेबी होता है। जिन उससे कहता है क्या तुम चाहते हो कि ये नैनी तुम्हारा ध्यान रखे या फिर मैं इसे जॉब से निकाल दूँ? तो एकदम से वो बेबी कहने लगता है नहीं, आप इन्हें यहीं पे रहने दीजिए। ये देख के खुश हो जाता है जिन की उसका बेबी बोल रहा है। सू भी उसे प्यार करती है तो जिन यहाँ पे मान जाता है। उसके बाद वो बेबी अंदर जाता है और अपने दूसरे ब्रदर से कहता है कि वो हमारी मॉम है, लेकिन डैड नहीं चाहते कि इस बारे में तुम्हें पता चले, आज से वो तुम्हारा ध्यान रखेंगी। यहाँ पे जो साइलेंट बेबी होता है, जो बोलता नहीं है, वो उसकी बात मान जाता है। ये एक साथ आते हुए देख लेती है जिन और सू को कार से। वो जेलस फील करती है तो वो ऑफिस में जाके ज़्यादा काम करने के लिए कहती है सू को। सू कहती है कि मैं इतना काम नहीं करूँगी। उससे कहती है ये कि तुम मत भूलो कि मैं जिन की फियांसे हूँ।
यहाँ पे उसे कहती है सू, पाँच साल से सिर्फ तुम उसकी फियांसे ही हो, वाइफ नहीं बन पाई हो, और पाँच साल पहले तुमने मुझसे जो छीना था वो सब कुछ मैं वापस ले लूँगी। आगे हम देखते हैं कि सू अपने बेबी के साथ घर पे खेल रही होती है तो वहाँ पे ये आ जाती है और वो सू के बेबी को पिंच करके हट कर देती है, लेकिन जिनके सामने ऐसे प्रिटेंड करती है कि उसे हर्ट किया है सू ने। रात के समय में जब अपने बेबी को देख रहा होता है जिन, तो वो उसके टमी पे चोट देख लेता है और उसे लगता है कि सू ने उसके बेबी को हर्ट किया है। फिर हम देखते हैं कि सू का बेबी और जिन का बेबी दोनों एक दूसरे से मिलते हैं। जिन का बेबी उसे बताता है कि कल एक बैड लेडी ने मुझे हर्ट किया। सू का बेबी कहता है कि वो मॉम को डैड की लाइफ से निकालना चाहती है। ऐसा करते हैं हम लोग अपनी पोजीशन चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे सू का बेबी पहुँच जाता है जिन के घर पे और जिन का बेबी पहुँच जाता है सू के घर पे। जब सू जाती है और मिलती है अपने बेबी से तो वो उसे देखती है कि ये थोड़ा आज डिफरेंट लग रहा है। ऐसे ही हम देखते हैं जब जिन अपने बेबी के साथ खाना खा रहा होता है तो वो उससे तरीके से खाने के लिए कहता है। यहाँ पे उसे भी अपने बेबी में कुछ चेंजेस नजर आते हैं, इसलिए वो डॉक्टर के पास पहुँच जाता है। डॉक्टर कह देता है कि जिसने आपके बेबी को हर्ट किया है उसे दूर रखो अपने बेबी से। ये सब कुछ डॉक्टर कहता है ये के कहने पे। ये उस रूम के बाहर खड़ी रहती है और कहती है हमें सू को बेबी से दूर रखना चाहिए और हमें जल्दी से शादी कर लेनी चाहिए ताकि वो तुमसे बेबी को छीन ना सके। लेकिन यहाँ पे जिन मैरिज करने के लिए अभी मना कर देता है। ये सुन के ये को बुरा लगता है। ये घर जाती है और उस बेबी को नीज पे बैठने के लिए कहती है। उसकी बात बेबी नहीं सुनता है तो वो उसे टॉर्चर करने लगती है, लेकिन बेबी उसे धक्का देके वहाँ से भाग जाता है। ये देखकर ये को गुस्सा आता है। ये जाके ऑफिस में इस बारे में बता देती है जिन को कि तुम्हारे बेबी को सू मारना पीटना सिखा रही है, उसने मेरे साथ फाइट की। और वो कहते हैं वो ऑफिस में तुमसे मिलने आया था, कहाँ पर है वो? हम देखते हैं कि वो बेबी जाके डायरेक्ट मिलता है सू से। तो वहाँ पे पहुँच जाता है जिन और अपने बेबी को दूर करता है सू से। कहता है कि मैंने तुम्हें इसका ध्यान रखने के लिए कहा था, ना कि इसे बुरी हरकतें सिखाने के लिए। आज ये इसे फाइट कर रहा था जिसके साथ ये हमेशा प्यार से रहता था। सू कहते हैं कि मैंने इसे ऐसा कुछ नहीं सिखाया है। जिन यहाँ पे कह देता है कि तुम बेबी से दूर रहोगी, अब तुम इससे नहीं मिलोगी। यहाँ पे सू को बुरा लगता है। आगे हम देखते हैं सू लेट नाइट ऑफिस में वर्क कर रही होती है। उसके पास जिन आता है और कहता है अगर कल तक डिज़ाइन तैयार नहीं हुए तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। सू उससे कहते हैं कि मैं कल तक डिज़ाइन तैयार कर दूंगी, लेकिन उसके बदले मेरी एक शर्त है, तुम्हें बेबी को मुझे देना होगा। यहाँ पे उससे कहने लगता है जिन, क्या कहा तुमने? तुम उसे पाँच साल पहले छोड़ के चली गई थी, अब तुम मुझसे मेरा बेबी मांग रही हो। सू उससे कहती है वैसे भी तो तुम यी से प्यार करते हो और उससे शादी करना चाहते हो, तो जब उसके लिए तुम एक स्टेप मदर बना सकते हो तो मैं भी उसके लिए एक स्टेप फादर ढूंढ सकती हूँ। ये सुनते ही उसे गुस्सा आ जाता है सू पे। वो उसे पकड़ लेता है, कहता है क्या कहा तुमने कि तुम मेरे बेबी के लिए एक स्टेप फादर ढूंढोगी? ऐसा नहीं होगा, तुम तो मेरे बेबी को हर्ट कर रही हो, मैं तुम्हें कभी अपना बेबी नहीं दूंगा। यहाँ पे सू उससे कहती है तुम पागल हो क्या, मैं उसकी माँ हूँ, मैं उसे कभी हर्ट नहीं कर सकती, उसे हर्ट किया है ये नहीं। यहाँ पे उसकी बात के बारे में थोड़ा सोचने लगता है जिन। जिन उसे कहता है अगर तुम्हें बेबी के पास रहना है तो आज से तुम मेरे घर में ही रहोगी उसके साथ, और वहीं पे तुम उसका ध्यान रखोगी। और वो उसे टच करने लगता है, कहता है वैसे तुम्हारी भी तो कुछ ज़रूरतें होंगी, उन्हें भी मैं साथ में पूरा कर दूंगा। यहाँ पे वो उसके क्लोज जाके उसे किस वगैरह करने लगता है। यहाँ पे गुस्से में उसे चाटा मार देती है सू और अपने से दूर रहने के लिए कहती है। जिन उसका गला पकड़ लेता है और कहता है अगर मेरे बेबी को हर्ट किया और मुझसे छीनने की कोशिश की तो मैं तुम्हारी जान ले लूँगा। वो वहाँ से चला जाता है।
नेक्स्ट डे ऑफिस में आके ये सू से कहती है कि अपना डिज़ाइन सबमिट कर दो और आज तुम्हारा डिज़ाइन अच्छा नहीं हुआ तो तुम्हें इस कंपनी से बाहर निकाल दिया जाएगा। उससे सू कहती है कि देखते हैं कि इस कंपनी से बाहर कौन जाएगा। वो जब अपना डिज़ाइन दिखाने जाती है कस्टमर को तो उसका डिज़ाइन बहुत पसंद आता है और ये सब कुछ दूर से देख रहा होता है जिन भी। आगे हम देखते हैं जिन अपने बेबी के साथ डिनर कर रहा होता है, लेकिन उसका बेबी खाने से खाना मना कर देता है। जिन अपने बेबी से कहता है कि तुम्हारी नैनी वापस आ जाएगी, खाना खा लो, और वो कॉल करके कहता है सू से कि तुम घर आ सकती हो। देखते हैं कि सू घर वापस आ जाती है और उसके बेबी के साथ बहुत प्यार से खाना खा रही होती है। तो ये देख के जिनको भी खुशी होती है। जब वो लोग बेबी को सुलाते हैं तो वहाँ से जाने लगती है सू। बेबी कहता है कि मैं चाहता हूँ कि आप दोनों आज रात मेरे साथ ही सोए। यहाँ पे जिन और सू इस चीज़ के लिए एग्री हो जाते हैं और उसके साथ बेड पे एक साथ लेट जाते हैं। यहाँ पे बेबी दोनों के हाथों को मिला देता है एक दूसरे से और काफ़ी खुश हो रहा होता है। जिनको देखते हैं ऑफिस में, जिसे पता चलता है कि एक महीने से जितने भी डिज़ाइन बनाए गए हैं वो सारे सू ने बनाए हैं, इसलिए वो उससे इम्प्रेस होता है और कहता है अपने असिस्टेंट से कि उसे एक फ्लैट और बोनस दे दो। साथ में हम देखते हैं यी को, जो कि उस क्लाइंट के पास पहुंच जाती है और उसे अपने डिज़ाइन दिखाने लगती है, ये कहकर कि ये मैंने बनाए हैं, लेकिन एक्चुअली में वो डिज़ाइन होते हैं सू के और उसने कल रात उन्हें चुरा लिए थे। तभी सू वहाँ पे आ जाती है और कुछ अपने नए डिज़ाइन दिखाने लगती है उस लेडी को और उस फाइल को देख के कहती है ओ माय गॉड, ये तो मेरे डिज़ाइन है जो कल चुर गए थे। यहाँ पे सारी बात क्लियर हो जाती है सबके सामने। तभी वहाँ पे आ जाता है जिन भी, तो वो लेडी कहती है जिन से कि किस तरीके के एम्प्लॉय है तुम्हारे, एक एम्प्लॉय दूसरे एम्प्लॉय के डिज़ाइन चुराता है। यहाँ पे जिन को भी ये सुन के बुरा लगता है। हम देखते हैं सू यहाँ पे अपना काम कर रही होती है, ये उसके पास आके कहती है कि इस बार तुम बच गई पर अगली बार नहीं बचोगी, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। यहाँ पे उसे कहती है सू, तुम मेरे डिज़ाइन चुरा रही हो और मुझे धमकी दे रही हो, तुम जैसी लड़की का कोई कैरेक्टर नहीं होता है, तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। तभी वहाँ पे सेक्रेटरी आता है और सू को उसके अचीवमेंट के सारे गिफ्ट्स और उस नए फ्लैट की की वगैरह देके चला जाता है। ये सब कुछ देखकर यहाँ पे ये को बहुत जेलस फील होता है। सू पुराने डिज़ाइन देख रही होती है कंपनी के जो यी के नाम से होते हैं, उन्हें देख के उसे कुछ गड़बड़ लगती है तो वो जाके अपने फ्रेंड से मिलती है और इस बारे में बात कर रही होती है। तभी वहाँ पे आ जाता है जिन और उन्हें साथ में देख के कहने लगता है सू से कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, और उनके बीच में यहाँ पे झगड़ा हो जाता है। उसके दोनों बेबी एक दूसरे से मिलते हैं और कहते हैं मॉम डैड के बीच में झगड़ा हो गया है, हमें कुछ करना चाहिए। आगे देखते हैं कि जिनका बेबी जिनसे कहता है कि मुझे स्कूल जाना है, जिन उसे कहता है कि तुम्हें तो स्कूल जाना पसंद नहीं था ना, लेकिन यहाँ पे उसका बेबी कहता है कि मैं चाहता हूँ कि ये नई नैनी और आप मुझे स्कूल छोड़ने आए। यहाँ पे इस चीज़ के लिए मान जाता है जिन और जाके फिर बताता है सू को कि कल से हमें इसे साथ में स्कूल छोड़ के आना होगा। तो यहाँ पे उनका रूटीन बन जाता है कि वो डेली साथ में ऑफिस जाते हैं और साथ में ऑफिस से वापस आते हैं। ये सब कुछ देख के कंपनी के कुछ एम्प्लॉय बात करने लगते हैं कि ये तो मिस्टर प्रेसिडेंट की एक्स वाइफ है, तो क्या ये दोनों साथ में मैरिज करने वाले हैं फिर से। यहाँ पे ये सारी बातें सुन के ये उन पे चिल्लाती है और इरिटेट फील करती है। जिन कार में सू से पूछता है कि वो पर्सन कौन था उस दिन तुम्हारे साथ, क्या उसी पर्सन के लिए तुम मुझे और अपने बेटे को छोड़ के गई थी। यहाँ पे सू उस पर चिल्लाती है और वहाँ से चली जाती है। ये जिनके ऑफिस में जाती है उसके लिए लंच लेकर और उसे लंच खाने के लिए कहती है, लेकिन उससे जिन कह देता है मैं बिज़ी हूँ, तुम यहाँ से जाओ। ये को ये सुन के बुरा लगता है और वह कहती है कि मुझे सू को इसकी लाइफ से बाहर निकालना होगा, चाहे कुछ भी हो जाए।